mark Zuckerberg जो कि Facebook के सी ई ओ हैं, जिसकी पेरेंट कंपनी meta है, जिसके अंडर व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम जैसे बड़े बड़े सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स आते हैं। mark Zuckerberg जो कि एक टाइम पे वर्ल्ड के सेकंड रिचेस्ट पर्सन रह चुके हैं, लेकिन आज उनका नाम टॉप ट्वेंटी की लिस्ट में भी नहीं है। उनकी नेटवर्थ जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी वन में एक सौ बयालीस बिलियन डॉलर्स थी और सबको यही लग रहा था कि मार्क बहुत ही जल्द वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन बन जाएंगे, लेकिन हुआ कुछ और ही। अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू में इनकी नेटवर्थ सैंतालीस बिलियन डॉलर्स है। तो क्या रीजन था जिसके कारण इनकी नेटवर्थ सौ बिलियन डॉलर्स गिर गई और उनकी कंपनी के स्टॉक प्राइस भी कम हो गए? जानते हैं पूरी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में।
Zuckerberg fell from number fourteen to number thirty-six on
और वो अरबपतियों की लिस्ट में एक पायदान नीचे लुढ़क गए।
Facebook and Instagram parent company Meta is to cut its global workforce by thirteen percent.
It sounds like we made a mistake there. I apologize for that. In retrospect, it was a mistake. We have made a lot of mistakes in running the company. It was my mistake, and I'm sorry.
Zuckerberg ने अपने हार्वर्ड कॉलेज के दोस्त और रूममेट्स के साथ मिलकर Facebook की शुरुआत की थी, जो कि एक बहुत ही सक्सेसफुल ऐप बना। Facebook लोगों को अपने पुराने दोस्त और दूर रहने वाले रिश्तेदारों से बात करने का एक जरिया बना। Facebook की सक्सेस के बाद ज़करबर्ग एक यूथ आइकन बन चुके थे और इनकी सक्सेस स्टोरीज बच्चों की नॉलेज बुक्स में आने लगी। Facebook की वैल्यूएशन लगातार बढ़ती ही जा रही थी। इसकी ग्रोथ इतनी तेज थी कि हर सेकंड चार से छह Facebook अकाउंट बन रहे थे। दो हज़ार बारह तक Facebook की वैल्यूएशन सौ बिलियन डॉलर से भी ज्यादा हो गई थी। उसके दो साल बाद दो हज़ार चौदह में Facebook ने अनाउंस किया कि वो व्हाट्सएप को उन्नीस बिलियन डॉलर्स में खरीद रहे हैं और व्हाट्सएप को खरीदने के बाद Facebook का मार्केट कैप दो सौ बिलियन डॉलर्स पहुंच गया। सब कुछ सही चल रहा था। Facebook का मार्केट कैप दो हज़ार इक्कीस में वन ट्रिलियन डॉलर्स पहुंच गया और ये फिफ्थ कंपनी थी जिसका मार्केट कैप इतना ज्यादा था। लेकिन फिर लोगों की नजर में एक न्यूज आई जिसमें ये पता चला कि Facebook डेटा लीक कर रहा है। पाँच सौ मिलियन से भी ज्यादा लोगों का डेटा लीक होने की बात हर जगह होने लगी और इसके बाद Facebook का डाउनफॉल शुरू हो गया और अब Facebook के स्टॉक प्राइस पचास परसेंट से भी ज्यादा गिर चुके हैं। स्टॉक प्राइस गिरने की शुरुआत फरवरी दो हज़ार बाईस से हो गई थी। दो फरवरी को Facebook की पेरेंट कंपनी meta को दो सौ तीस बिलियन डॉलर्स का लॉस होता है और इतना बड़ा अमाउंट है कि मर्सिडीज बेंज, बी एम डब्ल्यू, Twitter और होंडा जैसी चार बड़ी कंपनी का मार्केट कैप मिला दे तो भी ये दो सौ तीस बिलियन डॉलर से कम होगा। स्टॉक मार्केट हिस्ट्री में इतना बड़ा लॉस आज तक किसी भी कंपनी का नहीं हुआ था और इस साल पहली बार Facebook की हिस्ट्री में इनकी ग्रोथ रुकती हुई दिखाई दी। Facebook की ग्रोथ रुकने का सबसे बड़ा कारण वर्ल्ड की पॉपुलेशन और कंट्रीज है। अप्रैल का डेटा देखा जाए तो Facebook के two point nine one billion monthly active users हैं। इसके अलावा पांच बिलियन बचते हैं जो कि Facebook रेगुलरली यूज नहीं करते और पांच बिलियन में से वन पॉइंट सेवन बिलियन लोगों के कंट्रीज में Facebook बैंड है, जैसे चाइना और रशिया। तो फिर बचते हैं थ्री पॉइंट थ्री बिलियन जो कि ये सर्विस यूज नहीं करते और इनमें से भी कुछ कंट्रीज के ज्यादातर लोग सोशल मीडिया यूज नहीं करते, जैसे पाकिस्तान और बांग्लादेश। इनके अलावा बहुत सारे लोग बचते हैं जिनकी एज दस साल से कम है और कुछ ऐसे भी लोग हैं जो कि सोशल मीडिया को बॉयकॉट करते हैं। तो इन सब के बाद ज्यादा लोग बचते ही नहीं है जो कि सोशल मीडिया यूज नहीं कर रहे हैं, जो कि इसकी ग्रोथ रुकने का कारण है। Facebook में आपके पहचान वाले बुजुर्ग लोग, आंटी अंकल के भी अकाउंट्स होंगे जो कि Facebook को एक पुराने जमाने का ऐप फील करवाता है और जो नई जनरेशन के लोग हैं उनमें से बहुत ही कम लोग Facebook को यूज करते हैं। बाकी ऐप से कंपेयर किया जाए तो। दो हज़ार चौदह में इकहत्तर परसेंट टीन्स Facebook को यूज करते थे और दो हज़ार बाईस में ये नंबर बत्तीस परसेंट तक गिर चुका है। बाकी कॉम्पिटिटर्स की ग्रोथ में काफी ज्यादा बढ़ाव आया है और उनका सबसे बड़ा नाम यूट्यूब और टिकटॉक है। डिस्कॉर्ड जैसे कम्युनिकेशन ऐप भी Facebook को डैमेज करते हैं। लोगों के पास बहुत सारे ऑप्शंस आ गए हैं जहाँ भी वो अपना टाइम बिना बोर हुए इजीली बिता सकते हैं और ये सारे ऐप्स अपनी खासियत के लिए यूज किए जाते हैं, जिसमें Facebook थोड़ा सा पीछे रह जाता है। यूट्यूब जो कि लॉन्ग फॉर्म वीडियोस के लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है, क्योंकि अगर लोगों को किसी भी चीज की डिटेल जाननी है तो उन्हें शायद ही यूट्यूब से अच्छा कोई प्लेटफॉर्म मिलेगा। टिकटॉक अपनी शॉर्ट फॉर्म वीडियोस के लिए पॉपुलर है। इंडिया में बैन होने के बाद भी टिकटॉक Facebook को अच्छा कॉम्पिटिशन दे रहा है और ट्विटर सेलिब्रिटी और पॉलिटिक्स जैसी न्यूज के लिए यूज किया जाता है। Facebook के पास ऐसा कोई खास फीचर नहीं है जिसके लिए लोग उसे यूज करें। जब Facebook का स्टॉक प्राइस गिरना शुरू हुआ था तब जुकरबर्ग ने अनाउंस किया था कि उनका main focus short form videos में होगा, लेकिन Facebook का एल्गोरिदम यूट्यूब और टिकटॉक का एल्गोरिदम से काफी अलग है। एक और बड़ा रीजन इंस्टाग्राम है, जहां पे लोग काफी जल्दी शिफ्ट हो रहे हैं, लेकिन इंस्टाग्राम के नए अपडेट्स लोगों को पसंद नहीं आ रहे, क्योंकि लोगों के फीड सेक्शन में स्ट्रेंजर्स की रील्स सजेस्ट होती हैं और बहुत से लोगों का तो ये भी कहना है कि इंस्टाग्राम टिकटॉक बनता जा रहा है। काइली जेनर और किम कार्डेशियन ने तो ये स्टोरी भी डाली थी जिसमें लिखा था make Instagram Instagram again, stop try to copy TikTok, और इन दोनों के फॉलोअर्स टोटल छह सौ मिलियन से भी ज्यादा हैं। तो ये सारी चीजें इंस्टाग्राम की इमेज पे काफी बुरा असर कर सकती हैं और ये बात कहीं ना कहीं सच भी है कि इंस्टाग्राम टिकटॉक को कॉपी करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि टिकटॉक के सक्सेस को देखने के बाद Facebook ने सेम ऐप लॉन्च किया था जिसका नाम था लेसो, लेकिन हुआ कुछ और ही। लेसो इतना गंदा फेल हुआ कि इसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं और इसी फेलियर को देख के दो हज़ार बीस में लेसो को बंद कर दिया गया। यही नहीं, स्नैपचैट का डिसअपियरिंग मैसेज का फीचर भी इंस्टाग्राम ने नए अपडेट में डाल दिया। और अगर कंटेंट कंजप्शन देखा जाए तो Instagram user seventeen million hours रोज रील्स देखते हैं और TikTok users एक सौ अट्ठानवे मिलियन आवर्स रोज कंटेंट कंज्यूम करते हैं। यही सब रीजंस के चलते आज Facebook और metaverse इतना सारा हेट और डाउनफॉल का शिकार बन रहे हैं। और ये सारी चीजें जानते हुए भी जुकरबर्ग अपनी कंपनी और एप्स में चेंज ना करके दूसरी कंपनीज पे ब्लेम कर रहे हैं, क्योंकि एप्पल के आई ओ एस चौदह पॉइंट अपडेट के बाद एप्पल कोई भी इंफॉर्मेशन किसी भी ऐप को देने से पहले लोगों से पूछता है, जिसपे ज्यादातर लोग ना कर देते हैं, जिसके कारण Facebook को लोगों की इंफॉर्मेशन नहीं पता चल पा रही है और इसी के कारण कंपनीज Facebook में एड रन नहीं करवा रही है, जिससे कि इनका रेवेन्यू गिरता ही जा रहा है और अब बहुत ही कम चांस है कि ये रुकेगा। तो आपको अगर इस वीडियो से कुछ नॉलेज मिली हो और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही इंफॉर्मेशनल वीडियोस हम लाते रहते हैं। और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए ताकि उनकी नॉलेज भी बढ़े। Thanks for watching.